क्या आप लोगों ने कभी रियलाइज़ किया है कि सभी डिजीज़ेस की ड्यूरेशन अलग अलग होती है? कुछ डिजीज़ेस तो कुछ दिनों में ही ठीक हो जाते हैं, बट बहुत से डिजीज़ेस कई सालों तक हमारी बॉडी में रह सकते हैं। But what's the reason for it? Diseases की ड्यूरेशन के बेसिस पे हम उन्हें दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, acute diseases and chronic diseases. Acute diseases वो डिजीज़ेस होते हैं जो कुछ ही दिनों में ठीक हो जाते हैं। For example common cold, malaria, dengue, typhoid etcetera. Remember we discussed कि हमारा इम्यून सिस्टम इन सभी डिजीज़ेस को कुछ ही टाइम में भगा देता है, जबकि Chronic diseases बहुत टाइम तक हमारी बॉडी के अंदर रहते हैं। For example TB, elephantiasis etcetera. Actually क्या है ना कि ये पैथोजेंस बहुत शातिर होते हैं एंड हमारा इम्यून सिस्टम इतना ईजिली इन्हें भगा नहीं पाता, इसीलिए ये बहुत टाइम तक हमारी बॉडी के अंदर रह सकते हैं। ऑलमोस्ट सभी non infectious diseases क्रॉनिक होते हैं। आपने भी देखा होगा कि डायबिटीज़, हाई बीपी, कैंसर जैसी बीमारियां बहुत सालों तक या फिर इवन लाइफ टाइम तक बॉडी को अफेक्ट कर सकती हैं। acute diseases जल्दी ठीक हो जाते हैं, बट it doesn't mean कि ये खतरनाक नहीं होते। डेंगू, मलेरिया जैसी बीमारियां जानलेवा साबित हो सकती हैं। It's just कि इन डिजीजेज से कोई परमानेंट डैमेज नहीं होती एंड एक बार ठीक हो जाने के बाद पेशेंट नॉर्मल हो जाता है। But chronic diseases permanent damage करवा सकते हैं, जिसके इफ़ेक्ट्स पेशेंट को लाइफ लॉन्ग फील होते हैं। फॉर एग्जांपल टीबी से रिकवर होने के बाद भी पेशेंट की लंग में कुछ परमानेंट डैमेज हो सकती है, जिसके इफेक्ट लाइफ लॉन्ग फील होते हैं।